मैडम, केजरीवाल के अरेस्ट पे कुछ कहेंगे?
हम लोग लड़ रहे हैं। इलेक्शन के टाइम पे इतने सारे पॉलिटिकल अरेस्ट करना ये गलत बात है। ECI should intervene, ECI should definitely intervene and protect the democracy in this country.
Delhi के कथित शराब घोटाला मामले में गिरफ्तार BRS नेता k kavitha की रिमांड कोर्ट ने 3 दिनों के लिए बढ़ा दी है। ईडी ने आज उनकी हिरासत की अवधि खत्म होने के बाद उन्हें rouse avenue कोर्ट में पेश किया था और 5 दिन की रिमांड बढ़ाने की मांग की थी। कोर्ट ने इस मामले में उन्हें 3 दिनों की हिरासत में भेज दिया है, यानी k kavitha अब 26 मार्च तक ईडी की कस्टडी में रहेंगी। इस बीच कोर्ट ने k kavitha को उनकी दोनों बच्चियों और परिवार वालों से भी मिलने की इजाजत दी थी। उन्होंने ईडी पर आरोप लगाते हुए कहा कि उनके बार बार पूछने के लिए कुछ नया नहीं है, वे बार बार एक ही चीज पूछे जा रहे हैं। उन्होंने कहा, चुनाव से पहले ही इतनी राजनीतिक गिरफ्तारियां क्यों हो रही हैं? चुनाव आयोग को इसमें दखल देना चाहिए। इससे पहले ईडी ने कोर्ट से k kavitha की 5 दिनों की रिमांड की मांग करते हुए कहा कि उनके भतीजे मेघा सरन के आवास पर तलाशी चल रही है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने k kavitha की जमानत याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया था और उन्हें ट्रायल कोर्ट जाने के लिए कहा था। बता दें कि कल ही इस मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को 6 दिनों की हिरासत में भेजा गया है। ऐसे में माना जा रहा है कि ईडी मामले की तह तक पहुंचने के लिए k kavitha और अरविंद केजरीवाल का आमना सामना करवा सकती है। ईडी का आरोप है कि k kavitha ने अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया के साथ मिलकर दिल्ली शराब घोटाले की साजिश रची और शराब नीति से मिले लाभ के बदले आम आदमी पार्टी को 100 करोड़ रुपए की रिश्वत दी। इस बीच k kavitha ने मीडिया से बात करते हुए अपनी गिरफ्तारी को अवैध बताया और कहा कि वे इसके खिलाफ कोर्ट में लड़ाई लड़ेंगी।
मैडम, केजरीवाल के अरेस्ट पे कुछ कहेंगे?
हम लोग लड़ रहे हैं। इलेक्शन के टाइम पे इतने सारे पॉलिटिकल अरेस्ट करना ये गलत बात है। ECI should intervene, ECI should definitely intervene and protect the democracy in this country. Election के बीचों बीच इतने पॉलिटिशियन का क्यों हो रहा है अरेस्ट? जनता को भी सोचनी चाहिए ना।
सूत्रों की माने तो जांच अधिकारी केजरीवाल और k kavitha को साथ बिठाकर पूछताछ करने की तैयारी कर रहे हैं। ईडी का दावा है कि k kavitha ने पूछताछ में कई ऐसी बातें बताई हैं जिसका केजरीवाल से आमने सामने की पूछताछ में पुष्टि कराना जरूरी है। इस मामले में ईडी की सुई k kavitha और विजय नायर पर अटकी हुई है। वहीं मनी लॉन्ड्रिंग के इस केस में संजय सिंह और मनीष सिसोदिया पहले से ही जेल में बंद हैं।
मैडम, केजरीवाल के अरेस्ट पे कुछ कहेंगे?
हम लोग लड़ रहे हैं। इलेक्शन के टाइम पे इतने सारे पॉलिटिकल अरेस्ट करना ये गलत बात है। ECI should intervene, ECI should definitely intervene and protect the democracy in this country.